दोस्तो नमस्कार आप सभी का स्वागत है कहानी केंद्र में अब सुनिए उपन्यास देवदास का तेरह वां ध्याए इसी तरह दो वर्ष बीत गए महींद्र का विवा करके पार्वती बहुत कुछ निश्चिन्थ हो गई पुत्रवधु जलत बाला बुद्धिमती और कारेकुशल है उसके बदले ग्रिहस्थी के बहुत से काम वही करती है पार्वती ने अब दूसरी उर्मन लगाया है उसका ब्याह हुए पांच वर्ष हो गये लेकिन कोई संतान नहीं हुई उसके अपने बाल बच्चे नहीं है इसलिए दूसरों के बाल बच्चों पर उसका बहुत अधिक अनुराग है गरीबूं और दुख्यों की बात तो दूर रही जिन लोगों के खाने पीने का भी कुछ ठिकाना नहीं है उनके बाल बच्चों का भी अधिकांच खर्चा उसने अपने उपर ले लिया है। इसके सिवा देवमंदिर का काम धंधा करके, साधू सन्यासियों की सेवा करके और अंधों तथा लूले लंगणों की देख रेक करके ही उसके दिन कट रहे हैं। पारवती ने अपने पती से कहकर एक और अतितिशाला बनवा ली है। उसमें बेसहारा और असहाय लोग इच्छानुसार रह सकते हैं। जमिदार के यहां से ही उन लोगों को खाने और ठहरने की सुविधा मिलती है। इसके सिवा एक और काम परवती बहुत ही गुप्त रूप से किया करती है। पती को भी उसकी खबर नहीं होने देती। वो दरिद्र और भले आदमियों को चुप चाप आर्थिक सहायता देती है। ऐसा वो अपने निजी खर्च से ही किया करती है। अपने स्वामी से वो हर महीने जो कुछ पाती है वो सब इसी में खर्च होता है। उसका पता कचहरी के नायब गुमाश्तों को लगे बिना नहीं रहता। वे लोग आपस में इस बारे में बगज़क किया करते हैं और एक रोज राद को अपने पती से कहा। क्या तुम घर के कोई नहीं हो। महेंद्र ने पूछा, क्यों आखिर बात क्या है। स्टिरी ने कहा, दाज़ दासीयां तक देख रही हैं तुम नहीं देख सकते हो। बाबू जी तुमासे कुछ नहीं कहेंगे लेकीं तुमारा तो क कहना उचित है महेंद्र की समझ में कुछ ना आया लेकिन उसकी उत्सुकता बढ़ गई उसने पूछा आखिर बात क्या है जलत बाला गंभीर होकर स्वामी को मंत्रणा देने लगी नई मा के बाल बच्चे तो है नहीं फिर उन्हें ग्रहस्ति का ध्यान क्यों होने लगा तु पुन्य अतिथी भिक्षुक सभी कुछ तो है अच्छा वे तो अपना पर लोक सुधार रही है लेकिन तुम्हारे तो आगे बाल बच्चे होंगे वे क्या खाएंगे अपना सब कुछ लोड जाने पर क्या वे लोग अंत में भीग मांगेंगे महेंद्र पलंग पर उठकर बैठ गया और बुला तुम किसकी बात कर रही हो मा की जलद ने कहा मेरी तकदीर ही फूट गई है जो सब बाते मूँख खोल कर कहनी पड़ रही हैं महेंद्र ने कहा इसलिए तुम मा के नाम नालिष करने आई हो जलद ने कुछ नाराज होकर कहा मुझे नालिश फर्याद की जरूरत नहीं है मैंने तुम्हें सिर्फ भीतरी बाते बता दी है नहीं तो अंत में तुम मुझे ही दोश देते महिंद्र ने बहुत देर तक चुप रहने के बाद कहा तुम्हारे बाप के घर हांडी तक तो रोज चढ़ती नहीं तुम जमिदारों के घर के खर्च का हाल क्या जानो इस पर जलद को गुस्सा आ गया बोली और तुम्हारी मा के बाप के घर कितनी अतितिशा लाए खुली हैं कहो ना महेंद्र बिना उससे विशेश तर्क वितर्क किये चुपचाप पड़ा रहा वो सवेरे उठकर पारवती के पास पहुँचकर बोला मा तुमने भी मेरा खूब ब्याह किया इसके साथ तो ग्रिहस्ती चलाई ही नहीं जा सकती मैं तो अब कलकत्ता जाता हूँ पारवती ने अवाक होकर पूछा क्यों बेटा वो तुम्हारे बारे में कड़वी बाते कहती है मैंने उसे छोड़ दिया पारवती इधर कुछ दिनों से बड़ी बहु का रंग ढंग देख रही थी लेकिन उस भाव को दवा कर उसने हस्ते हुए कहा ची बेटा वो तो बहुत अच्छी लड़की है इसके बाद उसने जलद को एकांत में बुला कर कहा क्यों बेटी कुछ जहगड़ा हुआ है क्या सवेरे से ही जलद अपने स्वामी की कलकत्ता यात्र का आयोजन देखकर मन ही मन डर रही थी सास की बात सुनकर रोने लगी और बोली माँ दोश मेरा ही है लेकिन ये नौकरानिया ही खरचवरच के बारे में तरह तरह की बातें किया करती है पारवती ने सब बातें सुनी उसने खुद ही लजजित होकर बहु की आखें पोची और कहा बहु तुम ठीक ही कहती हो लेकिन बेटी मैं वैसी ग्रहस्तिनी नहीं हूँ इसलिए खरचवरच का मुझे उतना ज्यादा ख्याल नहीं था इसके बाद उसने महेंद्र को बुला कर कहा बेटा तुम बिना अपराद के क्रोध मत करो तुम स्वामी हो यही ठीक है कि तुम्हारी मंगल कामना के आगे इस तरी के लिए और सब बातें तुच्छ हो बहु तुम्हारी लक्षमी है उसी दिन से पार्वती ने अपना हाथ खीचना शुरू कर दिया अब अतिथी शाला और देव मंदिर की पहले की तरह सेवा नहीं होती बहुत से अनाथ अंधे और साधु फकीर यूही वापस चले जाते घर के मालिक ने ये सुनकर पार्वती को बुला कर पूछा क्यों जी क्या लक्षमी का भंडार खत्म हो गया पार्वती ने हसते हुए कहा सिर्फ देते रहने से कहा तक काम चलेगा कुछ दिन जमा भी तो करना चाहिए देखते नहीं हो खर्च कितना बढ़ गया है बढ़ने दो अब मुझे और कितने दिन जीना है जो थोड़े से दि क्याल रखोगे और बाल बच्चों को योहीं बहजाने दोगे कुछ दिनों तक और शांत रहो उसके बाद फिर सब होगा आदमी के काम तो कभी खत्म नहीं हो जाते चौधरी महाशयल आचार हो गया पार्वती का काम धंधा अब कम हो गया इसलिए उसकी चिंताएं कुछ अ उतकंठा है इसलिए वो मनुष्य को श्रांत कर देती है वो अधिक समय तक नहीं सोच सकता लेकिन आशाहीन को ना तो सुख है ना दुख है ना उतकंठा है फिर भी त्रिपती है उसकी आखों से आशू भी गिरते हैं उसमें गंभीरता भी होती है लेकिन वो चिंता रोज नए सीरे से उस से चोट नहीं पहुंचाती वहलके मेघ की तरह जहां तहां तहां टैरती रहती है जहां हवा नहीं लगती वहां ठहर जाती है और जहां लगती है वहां से जाडियों आम के बगीचों पाट शाला और तलाप के घाट आदी का चक्कर लगा आता है और कभी-कभी किसी ऐसे स्थान में छिप जाता है कि पार्वती स्वम अपने आपको ही ढोंड नहीं पाती आगे शायद कभी-कभी उसके होटों के कोनों पर हसी भी आ जाया करती थी ल तरह रहने में दिन कट जाते हैं कोई उसे कहता है लक्षमी स्वरूपा अन्नुपूर्णा और कोई कहता है अन्यमनस का उदासिनी कल सवेरे से ही उसमें एक और प्रकार का परिवर्तन दिखाई दे रहा है वो मानों कुछ तीखी और कुछ कठोर हो गई है परिपूर्ण औ ज्वार वाली गंगा में मानों अचानक कहीं से भाटा आ गया है घर का कोई आदमी उसका कारण नहीं जानता सिर्फ हम जानते हैं मनोर्मा ने कल गाउं से एक पत्र लिखा है पार्वती इधर बहुत दिनों से हम लोगों में से किसी ने भी एक दूसरे को कोई पत्र नहीं लिखा है इसलिए दोश दोनों का ही हुआ है मैं चाहती हूं कि एक समझोता हो जाए दोनों ही अपना अपना दोश स्विकार करके अपनी अपनी नाराजगी को कम करें मैं बड़ी हूं इसलिए मैं ही क्षमा मांग लेती हूं मैं आशा करती हूं कि तुम शीग्र ही उत्तर आज प्राया एक मास हुआ है, मुझे यहां आए हुए, हम लोग ग्रिहस्त के घर की स्तियां ठहरी इसलिए शारिरिक अच्छाई और बुराई पर उतना ध्यान नहीं देती, मर जाने पर कहती हैं कि गंगा लाब हुआ है और जब जीती हैं तब कहती हैं कि अच्छी हैं, मैं सही ये सोच रही हूँ कि तुम्हें ये समाचार दूँ या न दूँ तो भी मुझ से रहा नहीं जाता मानो मारीच किसी दशा हो रही है देवदास का हाल सुनकर तुम्हें तो दुख होगा ही लेकिन तुम्हारी हालत का ध्यान करके मैं भी बिना रोई नहीं रह सकती भगवा कि जो बात सारे संसार के लोग जानते हैं उसे क्या छिपाना आज 6-7 दिन हुए देवदास यहां आया है तुम ये तो जानती ही हो कि जमिदारिन काशी वास करती हैं और देवदास कलकत्ता वासी हो गया है वो घर आया है सिर्फ अपने बड़े भाई के साथ जगड़ा करने और अपने रुपए लेने सुना है कि वो इसी तरह बीच-बीच में आया करता है और जब तक रुपएयों का इंतजाम नहीं हो जाता तब तक ठहरता है रुपए मिलते ही चला जाता है उसके पिता को गुजरे ढाई बरस हो गये हैं तुम्हें ये सुनकर आश्चर होगा कि इतने ही समय में उसने अपनी लगभग आधी संपत्ती उड़ा दी है विजदास तो बहुत ही हिसाब से रहने वाल आदमी है इसलिए उसने पैत्रिक संपत्ती किसी प्रकार अपने ही हाथ में रखी है नहीं तो इतने दिनों में उसे भी दस आदमे मिलकर लूट लेते लेक दुख भी होता है न तो अब वो सोने का सा रंग है न वो रूप है और न वो श्री ही है मालूम होता है कि ये और ही कोई है सिर के रूखे बाल हवा में इधर उधर उड़ते रहते हैं आखें गड़े में धस गई है और नाक खांडे की तरह आगे निकल आई है अब मैं तुम्हें क्या बताओं कि वो कैसा कुछ सित हो गया है देखने से ही घणा और डर लगता है दिन भर नदी किनारे बांध पर बंदूक हाथ में लिए चिडिया मारता फिरता है और धूप में जब सिर घूमने लगता है तब बांध पर उसी बेर के पेड़ के नीचे सिर नीचा करके बैठा रहता है संध्या हो जाने पर आकर शराब पीता है और रात को सोता है या घूमता फिरता है ये भगवान ही जाने उस दिन संध्या को मैं नदी से जलाने गई थी देखा कि देवदास हाथ में बंदूक लिए किनारे किनारे सूखा हुआ मुह लिए चला जा रहा है जब मुझे पहचाना तो पास आकर खड़ा हो गया मैं तो मारे डर के मर ही गई घाट पर कहीं कोई नहीं था उस दिन मैं अपने आपे में नहीं रह गई भगवान ने बहुत रक्षा की कि उस दिन उसने पागलपन या बदमाशी नहीं की उसने बिल्कुल निरीही और भले आदमी की तरह शांत भाव से पूछा क्यों मनो अच्छी तो हो बहन उस समय और क्या करती डरते डरते सिरहला कर कह दिया तब उसने ठंडी सास लेकर कहा तुम सुखी रहो बहन तुम लोगों को देख कर मुझे बहुत आनंध होता है इसके बाद धीरे धीरे चला गया मैं उठती थी तो गिर गिर पड़ती थी फिर भी शरीर की सारी शक्ती लगा कर भागी मैं यारी बड़े भागे थे कि उसने कहीं मेरा हाथवात नहीं पकड़ लिया अच्छा अब उसकी बाते जाने दो अगर मैं उस दुर्वृत्त का सब वृत्तांत लिखने लगों तो इस चिठ्ठी में पूरा नहीं आ सकता बेहन मैंने तुम्हें बहुत कष्ट दिया न अगर आज तक भी तुम उसे नहीं भूली हो तो तुम्हें कष्ट तो होगा ही लेकिन उपाय ही क्या है अगर मुझ से कोई अप्राध हुआ हो तो अपने गुणों से अपनी इसने कांख्षणी मनों बेहन को शमा कर देना